ये सोशल मीडिया का दौर है और इस दौर में दुनिया में पूरी कहीं भी कुछ भी अगर खास है तो वो बहुत जल्दी दुनिया के बाकी हिस्सों तक पहुँच रहा है ये बात मैं आज इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि आयोध्या में एक साधू है और उनका नाम है पंडित मानसदास उनकी गाईकी पिछले 15-20 दिनों से सोशल मीडिया में इस कदर वाइरल है कि मुझे लगता है अगर सारे प्लेटफॉर्म्स को जोड़ दिया जाए सोशल मीडिया के तो लगबग करोणों लोग उनकी गाईकी देख चुके हैं पहली बात तो विजूली बहुत अच्छा लगता है कि एक दाड़ी वाले साधू और बहुत पक्के सुरों में आप उनसे कवाली सुन लें आप उनसे दादरा सुन लें आप उनसे घजल सुन लें आप उनसे फिल्मी गाने सुन लें सब कुछ बहुत ठहराओं के साथ और स तो इस तरह की तमाम जो सुक्ताइं थी उनको उनका जवाब ढूंणने के लिए हमने उनको आमंत्रित किया और वो हमनेके आभारी भी है कि वो हमारे पास आए और हम उनसे इस तरह से कुछ फार्ब का जीवन उनकी जो घाई की है उसको लेका बात्सीत करेंगे और जाहिर तोर कर कुछ अच्छी चीजें एक बार फिर सुनेंगे क्योंकि इस वक्त उनकी आवाज ऐसी मशूर हो गई है कि जितना सुनिये लगता है थोड़ा लालच आता है क्यों न थोड़ा और सुन लिया जाए तो मानसदास जी सबसे पहले तो आपका फिर से मैं आभारी हूं और आपको ये जानकारी मिली है की नहीं मिली अभी तक कि आपको इस वक्त पूरा देश जो है बहुत ही प्यार के साथ सुन रहा है और बहुत ही उत्सुकता से सुन रहा है कहां जो गायकी का दौर चल रहा है उसमें इतने पक्के सुरों वाला आदमी कभी इक्षा नहीं हुई कि मैं जो है जाओं मीडिया के सामने जाओं या उन प्लेटफॉर्म से जाओं जहां से लोग मुझे जाने दरसल मैं जिन परमात्मा से संबंध रखता हूँ उनके बारे में तुलसी बाबा लिखते हैं तापस वेश विशेस उदासी परमात्मा राम विशेस उदासी रूप धारन करके अयोध्या से जब निकले और उनके आने के बाद ही भगवती जगदंबा पृत्वी में समाहित ह हो गई तब से अयोध्या की भूमी उदा सिंता से घिरी हुई है तो वहां हमारे जैसे हमसे पहले भी और स्रेश्ट साधु हुए जिन्होंने संगीत को सिर्फ उपासना मार्ग में उपयोग किया उन्होंने प्रदर्शन में नहीं लाया लेकिन मैं यह विचार किया अपने संगेत का पर्याय है यहीं संगीत की रक्षा हुई है आप सुने होंगे हवेली परमपरा जी बिल्कुल तो हवेली परमपरा अप भ्राश नाम है मंदिर परमपरा उसको कहिया अच्छा हवेली परमपरा तो आधुनिक लोगों ने नाम रख दिया उसका दरसल विष्णु क हमारे इं問 हम सब्सकुल है और यहां उन्हों ने ठाकूर जी को राग राग नी सुना है उनके कितने पल जो कणत बिहारी के कर नाम लेकर उनने पत्रकि रचना की है फिर और उनिके सिस्यों के श्रिंखला में श्री राम मोहनी श्रिर्ण चिछृर्वस्स जी के श्रिंखल जो हमारे पुज्य गुरुदेव हुए वो धुरुपद के ताराने के तिरवट के और चतुरंग के और प्रबंधगान के बहुत ही सिध्धास्त गायक है इस समय तो मैं अपनी पात्रता के अनुसार उन से जो सीखा थोड़ा मोड़ा कुशिश कर रहा हूं और बाटता हूं क मतलब कुछ ऐसा वाकिया रहा होगा जिससे आपको लगा होगा कि मुझे सीखना चाहिए संगीत मेरा शरीर ज्यारखंड का है ज्यारखंड में यूपी के बाॉडर पे जी मतलब ज्यादा करीब यूपी के है वो गढ़वा वहां से मैं 13-14 वर्स के उमर में 14-15 वर्स 14 वर् श्री हमारे जो पुजि गूरुदेव हैं उनसे मैंने संगीत की सिक्षा ली रुपद सूरों को कैसे लगाना है यमन में गाणधार कैसे लगेगा तोड़ी में रिशब कैसे लगेगा और जैसे धेनु की आवाज निकलती है दरबारी में वैसा गांधार लगना चाहिए गांधार और धईवतां दोलित हैं कौशी का नड़ा कैसे गाना है रामकली कैसे गाना है भायर भी कितने प्रकार से गया जाते हैं इन सब्वों को ब्र लगन से से कुकि बड़े शौक से मैंने सीखा और फिर शिवरंजनी का मैंने 2-3 में अभयास किया रागनी शिव रनजनी का बड़ा अमन लगता था उसमें उसे बायराग्य मेरे अंदर आ गया फिर मैं साधू हो गया फिए सब्स्तक्त फूंसा शिवरंजनी सुना अगर मैं गलत नहीं हूं तो मेरे नैना सावन भादो शाह बिल्कुल में सुरंजनी में है अच्छा क्योंकि उसमें और रागों का चाया दिखता है अच्छा दूसरी चीज जब आप जहारखंट से आगए यहां पर तो निश्चित तोर पार जो आपका परिवार है आपके जो पेरेंट्स नहीं होंगे उनका किस तरह का निक्या क्या रहा रहा उनका हमारे पिता जी बोले कि चलो एक लड़का साधु हो गया अच्छा लेकिन मा का प्रेम तो आप जानते ही हैं को कुत्रों जाए कोची दपी कुमाता ना भवती हमारी मा बिलक उठी तो हम उसे बात करते रहते हैं अशिरबाद लेते रहते हैं अभी वह हमसे बोलती है बाबु टीवी पे द फिर धरती को प्रणाम करता हूं फिर अपने इस्ट को और यह जो घरानों की परंपरा है आपने इतने बड़े कलाकार का नाम लिया पलुसकर जी का जिनके एक से बड़के शिष्य हुए उंकारना ठाकुर से लेकर और वो खुद उनके पुद के पुत्र डीभी पलुसकर बिल्कुल बिल्कुल हाला कि बहुत ही यह दुर्भागे कहा जाए संगीत का कि दोनों ही लोग बहुत कम उमर में चल बसे उनके बेटे भी और वो भी बिल्कुल लेकिन यह जो घरानों की जो यह परंपरा पर हम आएं जितना काम उनका है जैसे शास्त्रिय गायकों की जो प्रडाई लड़ी है सम्मान की उन्होंने वह अपने आप में बहुत बड़ा काम है आप अपने घराने के बारे में थ्रौशा बताना चाहूंगा हमारे गुरु जी कहते हैं कि जिस अस्थान पे अपने गुरु की दी हुई संगीत विद्या को बैठ करके साधक साधता है वही उसका घराना होता है जी हमारे गुरु जी बता रहे थे हस्वाद्दु खाने कड़क बिजली तान से ग्वालियर घराने को चमकाया लेकिन हमारे अवद घराने में तिहाई परक और मीड परक गय की है घटकामूर की नहीं है यमन भाईयों के द्वारा यमनों के द्व तोनलों सनन दृूपत का खाने की घराने में तोनलों से द्वुपत का आंग की गय की लेकिन इसमें खटके को अपरे हो गो हमारे गुरु जी कर दिये अच्छा हमारे गुरु जी ने अलग इसमें इसका प्रयोग उन्हों ने कर दिए तिहाई परकाई अध्यागराना इसमें तिहाई का खटके का प्रचुर मातर में और सहित बड़े अच्छे मिलेंगे जैसे और जगा सहियां दहीं आपको मिलेगा सहित में लेकिन आका है श्रुद चंद बड़नी सुगर गज गामिने मुद्धू चरन पल लवा बीवल लमा ना दरप्रमाथनी मा के शोरी के उपर श्रुद चंदवदनी सुघर गज गामिनी जैसे हाथी चलता है वैसे चलने वाली भगवती और काम के खिर्दय को भी मथ द भाने वाली है और असिकों के मन को भाने वाली है तो यहां परमात्मा परक्साहित हैं जो मारगी पद्धती में निबद्ध हैं और कुछ अपने घराने के बारे में आप जो बताना चाहते हूं खास तोर पर अपने घराने के बारे में खास तोर पर बताना जो यहां बधाया क की chat Height मतलब यहां समझ जवता नहीं हुआ शास्त्रियाता से हमारे घराने में लेकिन अभी जो इस्थिती है उस उस स्थिती से आप कितने संतुष्ठ है मैं थोड़ा सा चैन्ज किया अपने型 में ज्वात कि बच्चों को समझाने के लिए शर्गमों का कुछ पल्टे टायर की जैसे तो बच्चे यह दो-दो गले को तैयार कर सकते हाल आपके लिए तो कभी बच्पने से लेकर जो अभी तक का आपका सफर रहा है जब आप छोड़के आ गए कभी डाट वाट नहीं पड़ी माता पिताजी से कि तुम यह कर क्या रहे हो भाई दसमी पास कर गए थे पढ़ लिखके कुछ अच्छा नौक में हमिल रहा है मैं बीमार पढ़ू तो डॉक्टर खुद आ जा रहा है कार लेकर दबा करने तो हमारे जो गुरुदेव भगवान है उन्होंने बहुत प्रेम दिया और उन्होंने कस अनुशासन किया डंडा से मार करके व्याकरन न्याय कहें पढ़ोगे नहीं तो संगीत क परिभाशित कैसे करोगे संगीत को तो उन्होंने बहुत कुछ सिखाया और मेरा तो मन रम गया भाई गुरुजी ने डाटा कि नाचने गाने का क्या कम कर रहे हो ब्राह्मन हो करके फिर हमने कहा कि शास्तर में आया है कि निर्टा वसाने नतराज राजो ननाद धक्का नव संगीत जननी है व्याकरण की उसको कैसे छोड़ा जया उन्होंने कह तुम्हारा तरक जायज है तो भी प्रसंद हुए हमारी बात से बोले तुम सीखो और जब आपने सीखना शुरू किया और आप आपने साधू साधू का जो भी वेश धारन करना तो नहीं कहना चाहिए ज क्यूंकि मैंने सुना जिसकी गजयता है उसी खुबसूरती स आप वाली भी गा रहें उसी खुबसूरती साब कहासं और तो निहाले सभ चंख के साबु आए हो जाहा है कि गुरू ने अच्छी अ्च्छी तालीम दी है अगर एक अच्छ गुरू होगा तो अपने सिर्से को वो हर पहलू से मजबूत करेगा ले से भी लाइट के भी सूर इसा लगवायाएंगा तो हमारे गुरू जैसा लगएगा फिर ले तो कोई एक गाना जो आप फिल्मी अंदाज में गाना चाहते हूं अब हुँ हुँ सारा सारा दिल तेरे बिल नहीं गुजर दाया राइड सारी सारी राइड पीमाबाद बंदा परवर्दारा मास्टर सलीम ने गाया है यह पोक हो गया और जब गजल की तरफ जाएं तर गजल की तरफ जाएं होशवालों को खबर क्या बेखुदी क्या चीज है इश्क कीजिए फिर समझिए जिंदगी क्या चीज है गजल में सांसों का बड़ा प्रयोग है किस लब्ज पर कितना सांस लेना है मुहबबत कैसे कहना है लव्ज कैसे कहना है हकिकत कैसे कहनी है उसका एक अधास मतलब भाशा की शुद्धा जो मैं उर्दू सीखने के लिए रोज टेमपू से भाड़ा दे करके फैजाबाद तक कि यहां पर चाय पी के चला जाता था कि इसकी हवा लगे हमें किसी से सीखता नहीं था एजबात तक में टेमपू से आता था कि हवा लगे उर्दू की तो सीखा आपने फिर बिल्कुल सीखा भानु परताब सिंग है हमारे उर्दू गुरू है घाफिल गजी पूरी है दो लोगों से मैंने तालीम ली मेहदी असन और बेगा मक्तर आपको कौन जादा पसंद यह नहीं कहा जा सको यह आपने बहुत क्लिश्ट कर दिया क्योंकि दोनों हमें पसंद हैं दोनों नायाब हैं आप ऐसे ही करें लाल और हीरे में कौन पसंद है आपको लाल भी किमती है सब्सक्राइब को लगता है कि सुनानी चाहिए बेगम अक्तर की मेहदी असन खान साब ने कहा थे एक बार 15 अगस्त का प्रोग्राम था और बॉर्डर पर ही कारेकर्म रखा गया था हिंदुस्तान और पाकिस्तान के फंकारों का तो बेगम अक्तर साहिबा को सुनकर मेहदी दिर्ष्टी से सोच कर बोल रहे हैं मेरे हम नफस अभी जो वैरल हुए है जी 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 मेरे हम नवा मुझे दोस्त बन के दगान दे मैं हूं दर्देश्क में जाआ बलब मुझे जिन्दगे की दुआ न दे मेरे हम नफस मेरे हम नवा यह हो गया के जल्ब पेगम अकर साहिब और मेहदी असन साब का में मेहदी असन सारु का है अब के हम बिछडे तो शायद एराक इसके भी एक बाक्या है वो गाड़ी से जा रहे थे स्वार मंडल अपना कसे थे भूपाली राग में को जगा दुनिया किसी के प्यार में जन्नत से कम नहीं एक दिल रुबा है दिल में जो हूरों से कम नहीं इस गजल को गाने जा रहे थे तो गाड़ी के उठक बेठक से सुद्ध धाईवज उतर करके कोमल धा हो गया तो सारे गापाधा के जगह हो गया सारे गापाधा लागरे भूपेश्वरी रागनी बन गई जो कि 72 थाटों में से है दक्षिन भारत के बहातर थाटों अउतर भारत दस थाटों में राग नहीं ह यह दस थाटो में ने वो बहतर थाटो में से है हनुमत तोड़िया दियाते हैं मैं दक्षणी गायकी का भी खुड़ा है तो यह वहां स्थूतियों का तो रे को री वहां कहा जाता है और सुरुति पद्द गायकी है तो मेदिया संक साब ने इसी में गया था कि अब के हम बिछड़े तो शायद कभी खाबों में मिलें जिस तरह सूखे हुए फूल किताबों में मिलें तब के हम बिछ यह शुद्ध मत है जो अलाव चारी मेरिया संक साब के गायकी को मैंने इसलिए चुना वो कृष्ण मत का प्रेव करते थे और शिव मत का प्रेव करते थे मिलें शिव भगवान प्रलय में इसका अलाव लेते हैं इसका अलाव चारी शिव भगवान के लिए फेमस था जिसको मेरिया संसाब बोलते हैं अपने जिए के शिव जी के लिए पर्चार में था ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें जरूर बताएं इस वीडियो के कॉमेंट बॉक्स में जाएं और अपनी राये रखें इसके अलावा रागगिरी को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन जरूर प्रेस करें जिससे जब भी हम कोई नया वीडियो लेकर आएंगे आपके पास जानकारी यानि नोटिफिकेशन पहुँच जाएगा आप वक्त हो तो तुरन देखें नहीं तो बाद में भी इस वीडियो को देख सकते हैं हम आपको बता दें कि रागगिरी भारतिय शास्त्रिय संगीत के बारे में जागरूकता पहलाने का एक मंच है जो एक रजिस्टर्ड रस्ट है और 2014 से हम छोटे बच्चों के लिए खासतर पर ये मुहीम चला रहे हैं जिसका टाइटिल है सुनेंगे तभी तो सीखेंगे